आप देख रहे हैं अपना समाचार अपने किरदार के बारे में तो बड़ा कथीन हुआ क्योंकि कालपने किरदार करना असान होता है को क्योंकि क wilderness समाच्व करते हैं मैंन splashIGHT को ओ inm से किर्दार को अब तक को थोड़ा मुझ ओरक होते हैं मैंशे नाम यह लिए कौंसा किरदा कर शकिते हैं उनको वापो फिल्म लेखती है तो आपको कहीं नगहांश करते हैं तो सिसलिए आपको ने कौटिक अनपोराई चीज़े एड़ कर सकते हैं इसमें बहुत ज़ादा एड़ करनी की गुझाइश नहीं होती है क्योंकि वो किरदार है कहीं भी लाइफ में तो आपको उसको टच करते हुए निकलना पड़ता है अज़े आप आज तो बहुत सारे अपने करेक्टर के साथ एक्पिर्मिंट करते हैं यह तो बता दीजी कि फिल्म में किस तरह का करेक्टर रपादार निके साथ पांचा फिल्में कर चुका हुँमें वो मुझसे कभी विलन नहीं करवाते है उनका रिकॉर्ड रहा है पहली ब बहुत कहानी से तुरण जुड़ती है वो लोग जहां का वो किरदार होता है वहां के लोग उस फिल्म से तुरण जुड़ते हैं जो लोग जानते उनके बारे में तो एक बेनिफिट मिलता है फिल्म को कि फिल्म जब उस जगर पे लगती है तो लोग उस फिल्म में अपने वह पुलिम में आदगार है ये और काम कुलेब होनी की यह कु Cathार में के सांधे निया करने की वाद होती हैं हम लोकेशन को लेके बहुत ज्याधा कंप्रोमाइज कर जाते हैं फिल्मों में इनोंने Locations को लेकर क्राकारों को लेकर कोई कंप्रमाज नहीं किया है और बहुत रेलिस्टिक पैटन्मेन फिल्म बनी है सारे अक्टरों ने अपनी तरफ से बहुत बहुत बहुतर काम की है इस फिल्म के लेकिए उससे कुछ मिलता जुलता नही है वो एक कालपनिक कहानी थी, एक रियल कहानी है, यहीं दोनों फिल्में अपने आप में अलग हो जाती है, शमीम साब के साथ यह मेरी दूसरी फिल्म है, दूसरी है तीसरी फिल्म है, इसके पहले भी उनके साथ दो फिल्में कर चुका हूँ, और काफी मजे हुए कलाकार है, कि और संतोशी कि किसी फिल्म में मेरी पिटाई नहीं हुए ये भी एक है इत्फाक उन्हीं के साथ जुड़ा हुआ है कि तो विलन नहीं करवाते मुझसे पॉजिटिव करवाते है अपनी हर फिल्म में इसमें विलन करवाया भी तो मार खाने से बचा लिया मुझे उन्होंने य हां मैंने जिवómo भी में है खुटा वो भी इंसा नहीं है थपड तो नॉर्मल सीज उसको पीटना नहीं कहेंगी सिक्वेंस में हवंका सा टच किया है उसे बस relaxed